नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। समाजवादी पार्टी के पूर्व नेता स्वामी प्रसाद मौर्य और उनकी सांसद बेटी sanghmitra maurya की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। अब लखनऊ की एमपी एमएलए कोर्ट ने sanghmitra maurya और स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर दिया है। ये बड़ी खबर सामने आ रही है। मैं आपको जानकारी दे दूं कि sanghmitra maurya जो है वो बदायूं से बीजेपी की मौजूदा सांसद हैं, लेकिन अब उनका टिकट कट चुका है। बीजेपी ने उन्हें इस चुनाव में टिकट नहीं दिया है, लेकिन उसके बाद अब sanghmitra maurya की मुश्किलें बढ़ रही हैं। दरअसल बिना तलाक लिए धोखाधड़ी करके दूसरी शादी करने के आरोप में sanghmitra maurya के खिलाफ ये गिरफ्तारी वारंट कोर्ट ने जारी किया है। तो ये कहीं ना कहीं मुश्किलें जो हैं वो sanghmitra maurya के लिए बढ़ रही हैं और इसी मामले में अब स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ भी वारंट जारी हो गया है। ये भी जानकारी इस पूरे मामले को लेकर सामने आई है। हाल ही में sanghmitra maurya का एक वीडियो भी काफी ज्यादा वायरल हुआ था जिसमें वो रोती हुई नजर आ रही थी और उसके बाद वो एक बार फिर से सुर्खियों में है क्योंकि मामला जो है धोखाधड़ी से जुड़ा हुआ है। आरोप यह है बिना तलाक लिए धोखाधड़ी करके दूसरी शादी करने का आरोप जो है वो स्वामी प्रसाद मौर्य की जो सांसद बेटी है sanghmitra maurya के खिलाफ है और गिरफ्तारी वारंट इस पूरे मामले में अब जारी कर दिया गया है। यानी इस पूरे मामले में अब sanghmitra maurya और साथ ही स्वामी प्रसाद मौर्य की गिरफ्तारी हो सकती है, क्योंकि इस मामले में मारपीट करने, गाली गलौज करने और जान माल की धमकी देने और साथ ही साजिश रचने के आरोप में स्वामी प्रसाद मौर्य, उनके साथ ही नीरज तिवारी, सूर्य प्रकाश शुक्ला और ऋतिक सिंह को कोर्ट में हाजिर नहीं होने पर कोर्ट ने इन सभी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। तो इस पूरे मामले में न सिर्फ जो है बीजेपी की जो मौजूदा सांसद है बदायूं से sanghmitra maurya, उनके खिलाफ ये गिरफ्तारी वारंट जारी हुआ है, बल्कि इसके अलावा स्वामी प्रसाद मौर्य के साथ साथ कई लोग जो कि कोर्ट में हाजिर नहीं हुए उनके खिलाफ भी अब ये गिरफ्तारी वारंट जारी कर दिया गया है। दरअसल लखनऊ के एमपी एमएलए कोर्ट ने दोनों के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है और एसीजेएम तृतीय एमपी एमएलए अम्बरीश कुमार श्रीवास्तव की कोर्ट ने लखनऊ के रहने वाले पत्रकार दीपक कुमार स्वर्णकार और sanghmitra maurya से जुड़े इस पूरे मामले में तीन बार समन और और दो बार जमानती वारंट जारी किया था, लेकिन कोर्ट में पेश नहीं हुए, जिसके बाद ये गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया है। अब इस पूरे मामले की सुनवाई जो है वो 16 अप्रैल को होगी। आपको जानकारी दे दें कि दीपक स्वर्णकार ने अपनी शिकायत में ये दावा किया था कि वो और साथ ही sanghmitra maurya जो है, यानी स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी, साल दो हज़ार सोलह से वो लिव इन रिलेशन में रहे थे और sanghmitra maurya और उनके पिता स्वामी प्रसाद ने उसे बताया था कि संघमित्रा का पहले पति से तलाक हो चुका है, यानी पहले से वो शादीशुदा हैं और तलाक उनका हो चुका है। आ, उसने 3 जनवरी 2019 को संघमित्रा से उसके घर में शादी की थी। आ, और जो कहीं ना कहीं जिसने शिकायत दर्ज कराई है, यानी sanghmitra maurya के साथ लिव इन रिलेशन में रहने का दावा करने वाले पत्रकार के मुताबिक संघमित्रा ने 2019 के लोकसभा चुनाव में झूठा शपथ पत्र देकर खुद को अविवाहित बताया था। ये जानकारी उनकी तरफ से दी गई, जबकि उनका अपने पहले पति से तलाक मई 2021 में हुआ। आरोप लगाने वाले पत्रकार के मुताबिक साल 2021 में जब दरअसल उन्होंने विधि विधान से विवाह करने की बात कही तो स्वामी प्रसाद मौर्य ने उस पर कई स्थानों पर हमले करवाए। इस तरह की जानकारी जो है वो पत्रकार जो है दीपक कुमार उनके तरफ से दी गई है। कोर्ट में ये तमाम जानकारी उनकी तरफ से दी गई है। यानी कुल मिलाकर sanghmitra maurya पर यह गंभीर आरोप एक तरीके से जो पत्रकार हैं दीपक कुमार सोनकार उनकी तरफ से लगाए गए हैं। इसी मामले में जो है स्वामी प्रसाद मौर्य भी कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं, उनकी भी शिकायत जो है वो की गई है। तो ऐसे में जब कोर्ट में पेशी नहीं हुई, जब कोर्ट में वो पेश नहीं हुए, जिसके बाद अब गिरफ्तारी वारंट जो है वो आ, उन दोनों के खिलाफ जारी किया गया है। इसके अलावा कई और भी इस मामले में आ, जो है आ, कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं, जो करीबी हैं स्वामी प्रसाद मौर्य के, उनको लेकर भी जानकारी सामने आई है। तो कुल मिलाकर झूठा जो कहीं ना कहीं शपथ पत्र है वो दिया गया है लोकसभा चुनाव में, ये बड़ा आरोप है। पहले से शादीशुदा थी, लेकिन शपथ पत्र में यह कहा गया कि तलाक हो चुका है और वो अविवाहित है, ये जानकारी उनकी तरफ से दी गई है, जबकि 2021 में उनका तलाक हुआ है। तो ये तमाम जानकारी है और इस पूरे मामले को ही कोर्ट में संज्ञान में लिया गया है, जिसके बाद कहीं ना कहीं उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर दिया गया है। तो ऐसे में जाहिर तौर पर गिरफ्तारी उनकी हो सकती है। इस पूरे मामले को लेकर ये कहीं ना कहीं खबर सामने आ रही है। तो ऐसे में जाहिर तौर पर चुनावों के बीच ये बड़ी खबर है, क्योंकि दूसरी तरफ जो स्वामी प्रसाद मौर्य हैं उन्होंने भी अपनी एक अलग पार्टी तैयार कर ली है और चुनावी मैदान में कहीं ना कहीं कूदने की पूरी तैयारी उन्होंने कर ली है, लेकिन वहीं पर अभी तक उम्मीदवारों का फैसला वो नहीं कर पाए हैं। तो चुनावों के बीच एक बहुत बड़ा झटका स्वामी प्रसाद मौर्य और उनकी बेटी sanghmitra maurya के लिए ये खबर मानी जा रही है। जिस तरीके के आरोप उन पर लगे और उसके बाद कोर्ट ने इस पूरे मामले में संज्ञान लेते हुए उन दोनों के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है। ये जाहिर तौर पर उनके खिलाफ गिरफ्तारी का एक वारंट है। इस पूरे मामले में मुश्किलें अब दोनों की बढ़ती नजर आ रही हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।